हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम नीलोफर है दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। Welcome back to Proxygyan. तो आज National Film Awards जो है अनाउंस हुए हैं, sixty seventh national film awards. तो उसी को, उसी में से जो कई सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है एग्ज़ाम में आ जाते हैं, किसी भी तरह के एग्ज़ाम में इसमें क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इस सेशन को पूरा देखिएगा क्योंकि इसमें कई सारे क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे। तो आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सबके लिए। हमारे चैनल Proxygyan ने एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया है, जो भी आपके एग्जाम रिलेटेड क्वेरीज हो या फिर कंफ्यूजन हो वो आप वन ऑन वन काउंसलिंग के द्वारा दूर कर सकते हैं। बहुत ही रीज़नेबल प्राइस पे ये काउंसलिंग सेशन है। अपने टाइम एंड रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप इस सेशन को बुक कर सकते हैं। और जानकारी जानने के लिए हमारी वेबसाइट Proxygyan डॉट कॉम को आप विजिट कर सकते हैं। और हमारे चैनल Proxygyan को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताइएगा कि आपको हमारे लेक्चर्स कैसे लग रहे हैं। तो चलिए आज का लेक्चर हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो पहले तो National Film Awards जो है आज अनाउंस हुए हैं, उसको पढ़ने से पहले एक बार उसकी थोड़ी सी बैकग्राउंड देख लेते हैं कि National Film Awards पहले स्टार्ट कैसे हुए थे। National Film Awards is the most prominent film award ceremony in India, established in 1954। ये भी पूछ लिया जाता है कि National Film Awards कब इस्टेब्लिश हुए थे, तो 1954 ये ईयर याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। It has been administered along with the International Film Festival of India and the Indian Panorama by the Indian government's Directorate of Film Festival since 1973. तो ये क्या है कि International Film Festival of India होता है, उसके साथ मिलकर ये administer किया जाता है और Indian Panorama भी इसमें administer होता है। और ये किसके द्वारा कंडक्ट या फिर administer किया जाता है? इंडियन गवर्नमेंट के जो भी Directorate of Film Festival होता है उसके द्वारा ये कंडक्ट किया जाता है सिंस 1973। लेकिन ये जो National Film Awards है वो इस्टेब्लिश हुआ था 1954 में। Okay, every year a national panel appointed by the government selects the winning entry and the award ceremony is held in New Delhi. तो हर साल जो है एक नेशनल पैनल जो है अपॉइंट किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, जिससे क्या है वो लोग सेलेक्ट करते हैं कि कौन जीता है, और जो award ceremony है वो New Delhi में कंडक्ट की जाती है, जहाँ पर President of India जो होते हैं अवार्ड को प्रेजेंट करते हैं। This is followed by the inauguration of the National Film Festival where the award winning films are screened for the public. तो इससे इसके बाद क्या होता है, National Film Festival जो है स्टार्ट होता है, जिसमें क्या होता है कि जो भी अवार्ड जीते हुए फिल्म्स होते हैं उन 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 फिल्म्स को वो लोग स्क्रीन करते हैं पब्लिक के लिए। Declared for films produced in the previous year across the country, they hold the distinction of awarding merit to the best of the Indian cinema overall. तो इसमें क्या होता है कि इंडियन सिनेमा के जो भी बेस्ट फिल्म्स होते हैं ओवरऑल किसी भी स्टेट के, उसमें से चूज़ करके अवार्ड डिक्लेयर किया जाता है, as well as presenting awards for the best films in each region and language of the country. ऐसे नहीं कि हिंदी में ही ये अवार्ड देंगे, हर एक रीजन और लैंग्वेज में ये अवार्ड को प्रेजेंट किया जाता है।
तो इसके बाद देखते हैं कि इस साल जो है किसने क्या क्या अवार्ड जीते हैं। Superstar Rajinikanth will be receiving his Dada Phalke award at the ceremony today, क्योंकि आज जो सेरेमनी हुई थी उसमें रजनीकांत, सुपरस्टार रजनीकांत जो है उनको दादा साहेब फाल्के अवार्ड दिया गया था। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। Sushant last big screen film Chhichhore directed by Tiwari and produced by Sajid Nadiadwala won the best Hindi film award. Chhichhore जो है सुशांत सिंह राजपूत की लास्ट फिल्म थी, लास्ट बड़ी फिल्म थी, उसमें उसके लिए जो है बेस्ट हिंदी फिल्म अवार्ड दिया गया है। ओके, उसके बाद देखते हैं कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ अवार्ड्स क्या हैं, वो किसे किसे दिए गए हैं। बेस्ट फीचर फिल्म जो है मरक्का अरबी का दालनते सिम्हा मलयालम की जो फिल्म है उसे दिया गया है best feature film. Best direction जो है बहत्तर हुरैन को दिया गया है। उसके बाद आता है बेस्ट एक्ट्रेस जो kangana ranaut को दिया गया है, जो मणिकर्णिका जो मणिकर्णिका है या फिर पंगा है, दोनों के लिए उन्हें बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया है। बेस्ट एक्टर जो है manoj bajpayee for Bhonsle and Dhanush जो है उनको असुरन के लिए दिया गया है। बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस जो है the Tashkent files Pallavi, the Tashkent files जो है उसके uh, उसमें एक्ट की गई हुई पल्लवी जोशी हैं, उनको दिया गया है बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस। उसके बाद बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर इस विजय विजय सेतुपति जो सुपर डीलक्स में काम कर चुके हैं उनको दिया गया है। उसके बाद बेस्ट चिल्ड्रन फिल्म जो है वो कस्तूरी है जो कि हिंदी में बनी है, उसको दिया गया है। उसके बाद Indira Gandhi award for best debut film of director जो है हेलन को दिया गया है, जो कि एक मलयाली मलयालम है, मलयाली फिल्म है। स्पेशल मेंशन, स्पेशल मेंशन क्या होता है कि जो भी आ, उनको मेंशन किया जाता है कि आ, ये भी बेस्ट है ऐसा करके। तो स्पेशल मेंशन जो है बिरयानी, ये भी मलयालम फिल्म है। उसके बाद जोनकी पुराव आसामीज़ की फिल्म है। उसके बाद लता भगवान कारे मराठी फिल्म है और पिकासो जो है ये मराठी फिल्म है। उसके बाद बेस्ट तुलु फिल्म जो है पिंगारा है। बेस्ट पनिया फिल्म जो है केंजीरी केंजीरा है। उसके बाद बेस्ट मिशिंग फिल्म जो है अनुरु अनुरुवाद है। उसके बाद बेस्ट हरियाणवी फिल्म, मैंने जैसे कहा हर रीजन और हर लैंग्वेज में ये अवार्ड दिया जाता है, तो बेस्ट हरियाणवी फिल्म जो है चोरियां चोरों से कम नहीं होती, इस फिल्म को दिया गया है। उसके बाद बेस्ट छत्तीसगढ़ी फिल्म जो है भुलान द मेस को दिया गया है। उसके बाद बेस्ट तेलुगु फिल्म जो है जर्सी को दिया गया है। उसके बाद बेस्ट तमिल फिल्म जो है वो असुरन, जिसमें बेस्ट एक्टर का अवार्ड जो है भी मिला था। उसके बाद बेस्ट पंजाबी फिल्म रबदा रबदा रेडियो टू को दिया गया है। उसके बाद बेस्ट ओडिया फिल्म जो है साला बुदार बदला एंड कलीरा अतिता इसको दिया गया है। उसके बाद बेस्ट मनी फिल्म मणिपुरी फिल्म जो है ईगी कोना को दिया गया है। उसके बाद बेस्ट मलयालम फिल्म जो है कल्ला नोट्टम को दिया गया है। उसके बाद बेस्ट मराठी फिल्म बारदो को दिया गया है। उसके बाद बेस्ट कोंकणी फिल्म काजरो को दिया गया है। उसके बाद बेस्ट कन्नड़ी फिल्म अक्षी जो कि कर्नाटका की है। उसके बाद बेस्ट हिंदी फिल्म जैसे हमने पढ़ा छिछोरे को दिया गया है। उसके बाद बेस्ट बंगाली फिल्म गुमनामी इसको दिया गया है। उसके बाद बेस्ट असामी फिल्म जो है रोनुवा हू नेवर सरेंडर। उसके बाद बेस्ट स्टंट जो है अवने श्रीमन्नारायण को दिया गया है जो कि कर्नाटका से है।
उसके बाद आता है, उसके बाद है बेस्ट कोरियोग्राफर जो कि महर्षि तेलुगु तेलुगु में है, उनको दिया गया है। उसके बाद बेस्ट स्पेशल इफेक्ट्स जो है मर्रका अरबिका दलंते सिम्हम को दिया गया है, जो कि मलयालम में है। स्पेशल जूरी अवार्ड जो है उत्ता सेरुप्पु साइज सेवन तमिल में जो है उसको दिया गया है। उसके बाद बेस्ट लिरिक्स जो है कोलाम्बी मलयालम में दिया गया है। उसके बाद best music director songs Viswasam Tamil को दिया गया है। उसके बाद म्यूज़िक डायरेक्टर जो है जियोस्त्रो जियोस्तो पुत्रो को दिया गया है, जो कि best music director. Best makeup artist जो है हेलन है। बेस्ट प्रोडक्शन डिज़ाइन जो है आनंदी गोपाल है। उसके बाद best editing Jersey Telugu movie, best Telugu movie में भी जर्सी का नाम था। बेस्ट ऑडियोग्राफी जो है लहदू खासी का ये है। उसके बाद best screen play original screen play जो है जियोश तो पुत्री है। बेस्ट अडेप्टेड स्क्रीन प्ले जो है गुमनामी, जो कि बंगाली बेस्ट मूवी है। Best dialogue writer the Tashkent files जो हिंदी में, जिसमें पल्लवी जोशी को बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस के इस सपोर्टिंग एक्ट्रेस के इसमें भी उनको अवार्ड मिला है। उसके बाद बेस्ट सिनेमाटोग्राफी जल्लीकट्टू, ये ये फ़िल्म तो बहुत ही फेमस है, तो ये अच्छे से याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार इसको पूछा भी गया है। बेस्ट सिनेमाटोग्राफी जल्लीकट्टू जो कि मलयालम की मूवी है। बेस्ट फीमेल प्लेबैक सिंगर जो है बारदो जो मराठी की हैं। बेस्ट मेल प्लेबैक सिंगर जो है केसरी तेरी मिट्टी जो हिंदी सॉन्ग है उसके उसके लिए दिया गया है। उसके बाद best film on environment conservation जो है वाटर बरियल के लिए दिया गया है। मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट जो है सिक्किम है। मोस्ट बेस्ट फिल्म क्रिटिक जो है सोहनी चट्टोपाध्याय को दिया गया है। तो मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट जो है सिक्किम, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। Best film critic Sohini Chattopadhyay को दिया गया है। बेस्ट बुक ऑन सिनेमा जो है a Gandhian affair India's curious portrayal of love in cinema by Sanjay Suri. ये बेस्ट बुक ऑन सिनेमा जो है a Gandhian affair India's curious portrayal of love in cinema by Sanjay Suri, इस पर इस इस बुक को जो है बेस्ट बुक ऑन सिनेमा का अवार्ड दिया गया है। तो कई सारे क्वेश्चंस आज के लेक्चर में कवर हो जाते हैं, आप इसको एक बार से फिर से रिवाइज़ कीजिएगा क्योंकि ईजीली इसमें मार्क्स स्कोर कर सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट लेक्चर में एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ फिर से मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।